वघ्रेंडेस, वॉलकूम बेक टू किचन फॉर यू, आज हम बनायेंगे बांगलादिशी पुलाओ, पुलाओ हम बनाते हैं बहुत तरीकों से लेकिन आज हम इस चाही पुलाओ की रिस्पी बनाएंगे, जो खाने में बहुत ही टिस्टी है,' आप इस कुलाओ को इस तरीके स गी डाल देंगे और साथ में हम डाल देंगे दार्ची, इलाइची और तेजपाता, कुछ सिगन के लिए हमें इसे फ्राइ कर लेनी है, अब हम इसमें डाल देंगे एक मीडियम साइज का ओनियोन, ओनियोन को भी हमने पारिकाट लिया है, इसे हम गोल्डेन ब्राउन होए तक प्लोप लेन में फ्राइ करेंगे, और यह आप देख सकते हैं कि ओनियोन हलका सा गोल्डेन ब्राउन फ्राइ हुआ है, इसमें हम हम चम्मच अद्रक अगलेशन की पेस्ट डाल देंगे, और इपर अच्छे से ओनियोन की साथ इसे फ्राइ कर लेंगे, सारी इंट्रियम साम अब हम इसमें डाल देंगे पानी, तो यहाँ पे हम पास्तो पानी डाल देंगे, और हम डाल देंगे अरशोप्रम मिल्क, आप चाहे तो बीना मिल्क के भी इसे बना सकते हैं, लेकिन अगर आप मिल्क डालेंगे, तो इसमें डाल देंगे, और फिर हम इसमें डाल देंगे, तो मैं यहां पर one time लिस्पर salt आ जोगी और यह जो राइस है, राइस को हमें इस राइट से बीगो के रखा है, इसे हम आचे से धुल लिया है, इसे गोविंदोगोग राइस के आथे हैं, आप मार्केट में इजी लिए से मूझ सकते हैं गुमिन दमग राइस में साहीद व्लाव बहुत अच्छी बनती है लेकिन अगर आप चाहिए तो कोई और भी अपराइस ले सकते हैं तो अब हमें इसमें टाल देनी है इसे डाल के बस हमें इसे कभर करके लो फ्ले में हमें इसे पकाने है या मीडियम फ्ले में तो अब हमें इसे बंद करने हैं तो इस तरह के से हम इसे बंद करतेंगे और थोई टाइम बाद हम इसका कभर ओपन करेंगे और ये देखें ये आदा से भी ज़्यादा हो गया है क्योंकि इसे बहुत ज़्यादा नहीं उबालना है क्योंकि इसे बहुत ज़्यादा गिला नहीं करने हैं लेकिन अगर आप चाहते हैं कि पुलाव बेलकुल खिला बने तो आप पानी बहुत कब करिए और बहुत ही जल्डी इसे उबाड़े तो ये बीलकुल खिला होगा लेकिन अगर आप शाहिए पुलाव इस तरीके से बना तो इसे थोड़ा सा गिला करेंगे तो खाने में बहुत ही टेस्टी होगा अब हम इसमें डालेंगे हारी मिच तुपास से साथ हारी मिच हम इस तरीके से डालेंगे और फिर हम इसे एक बर मिलाएंगे इस तरीके से पुलाव में हम चीनी बिल्कुल नहीं डालते हैं क्योंकि जैनी इसमें बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है इसपफ़ाव में बिना चिनी की दुबिध टेस्टी होता है तो आप इसमें लज़ хотा ये और यह बर देख सकते हैं कि पुलाव आधा तयार है इसे वमक्यूसे अमें बज़ता और पकानी है तो इसके पहले मैं हम इसे और फोड़ी सी किष्मीजा डाल जाल देंगी इस oil बाटायेंगी लेकिन कले के लियुका जासे कभेर बिए और पास्मीजा तो मैं इसके उपर प्राय के अहर अनियम डाल दूँगी और फिर हम इसमें डाल जेंगे एक चमच घीव और गीन डालके बस इसे हमारी तयार है आज की हमारी शाही पुलाव की रिस्पी बहुत ही टेस्टी है आप इस तरीके से बनाईए आपको बहुत पसंद आएगा तो आ का अनिकी शाष्या करें पूर आब करेंएग साथ।